Стран-наблюдателей.
इसी तरह घरेलू राजनीतिक एजेंडे की पूर्ति के लिए धार्मिक माइनॉरिटीज को कभी भी दानव नहीं बनाना चाहिए। हालाँकि आतंकवाद से लड़ने में Pakistan द्वारा दिया गया बलिदान अतुलनीय है।
ШОС и э, РАЦ, РАЦ, ШОС.
यह संकट हमारे क्षेत्र को परेशान कर रहा है और शांति और स्थिरता बनाए रखने में एक गंभीर बाधा बनी हुई है।
Уважаемые делегаты, дамы и господа, салам алейкум, добрый день.
स्थायी शांति के लिए कब्जे वाले लोगों को सभी मौलिक अधिकारों और स्वतंत्रता की गारंटी दी जानी चाहिए।
Мне очень приятно еще раз обращаться к этому высокому собранию
शांति और सांप्रदायिक सद्भाव को हिंसक, अति राष्ट्रवाद और जेनोफोबिक विचारधाराओं, खासकर इस्लामोफोबिया का स्थान लेना चाहिए।
и еще раз поблагодарить Индию за ее председательство, успешное председательство, и поздравить наряду с этим Казахстан
इसके अलावा हमें पूर्वाग्रह और भेदभाव पर आधारित विभाजनकारी नीतियों के खिलाफ एक साथ आना चाहिए, खासकर धार्मिक आधार पर जानबूझकर उकसावे और घृणा भड़काने के लिए कोई जगह नहीं होनी चाहिए।
с новым председательством на 23-24 годы. Мои пожелания моему брату, стран-наблюдателей.
इसी तरह घरेलू राजनीतिक एजेंडे की पूर्ति के लिए धार्मिक माइनॉरिटीज को कभी भी दानव नहीं बनाना चाहिए। हालाँकि आतंकवाद से लड़ने में Pakistan द्वारा दिया गया बलिदान अतुलनीय है।
ШОС и э, РАЦ, РАЦ, ШОС.
यह संकट हमारे क्षेत्र को परेशान कर रहा है और शांति और स्थिरता बनाए रखने में एक गंभीर बाधा बनी हुई है।
Уважаемые делегаты, дамы и господа, салам алейкум, добрый день.
स्थायी शांति के लिए कब्जे वाले लोगों को सभी मौलिक अधिकारों और स्वतंत्रता की गारंटी दी जानी चाहिए।
Мне очень приятно еще раз обращаться к этому высокому собранию
शांति और सांप्रदायिक सद्भाव को हिंसक, अति राष्ट्रवाद और जेनोफोबिक विचारधाराओं, खासकर इस्लामोफोबिया का स्थान लेना चाहिए।
и еще раз поблагодарить Индию за ее председательство, успешное председательство, и поздравить наряду с этим Казахстан
इसके अलावा हमें पूर्वाग्रह और भेदभाव पर आधारित विभाजनकारी नीतियों के खिलाफ एक साथ आना चाहिए, खासकर धार्मिक आधार पर जानबूझकर उकसावे और घृणा भड़काने के लिए कोई जगह नहीं होनी चाहिए।
с новым председательством на 23-24 годы. Мои пожелания моему брату, стран-наблюдателей.
इसी तरह घरेलू राजनीतिक एजेंडे की पूर्ति के लिए धार्मिक माइनॉरिटीज को कभी भी दानव नहीं बनाना चाहिए। हालाँकि आतंकवाद से लड़ने में Pakistan द्वारा दिया गया बलिदान अतुलनीय है।
ШОС и э, РАЦ, РАЦ, ШОС.
यह संकट हमारे क्षेत्र को परेशान कर रहा है और शांति और स्थिरता बनाए रखने में एक गंभीर बाधा बनी हुई है।
Уважаемые делегаты, дамы и господа, салам алейкум, добрый день.
स्थायी शांति के लिए कब्जे वाले लोगों को सभी मौलिक अधिकारों और स्वतंत्रता की गारंटी दी जानी चाहिए।
Мне очень приятно еще раз обращаться к этому высокому собранию
शांति और सांप्रदायिक सद्भाव को हिंसक, अति राष्ट्रवाद और जेनोफोबिक विचारधाराओं, खासकर इस्लामोफोबिया का स्थान लेना चाहिए।
и еще раз поблагодарить Индию за ее председательство, успешное председательство, и поздравить наряду с этим Казахстан
इसके अलावा हमें पूर्वाग्रह और भेदभाव पर आधारित विभाजनकारी नीतियों के खिलाफ एक साथ आना चाहिए, खासकर धार्मिक आधार पर जानबूझकर उकसावे और घृणा भड़काने के लिए कोई जगह नहीं होनी चाहिए।
с новым председательством на 23-24 годы. Мои пожелания моему брату, э,